हेलो दोस्तों, आज मैं शेयर करूंगी सनफ्लावर के सीड से सनफ्लावर का प्लांट कैसे ग्रो करें और अपने टेरेस गार्डन को या होम गार्डन को ब्यूटीफुल कैसे बनाएं। मैं सनफ्लावर के प्लांट में वाटरिंग कैसे करती हूँ, इसे धूप कितनी देती हूँ और फर्टिलाइज़र कौन सा और कितना इस्तेमाल करती हूँ, ये सभी चीज़ें मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। आप देख सकते हैं एक प्लांट में पाँच से छह सनफ्लावर साथ लग रहे हैं। ये वीडियो मेरे पिछले साल के सनफ्लावर का है। तो चलिए अब हम सनफ्लावर ग्रो करते हैं।
हमने हमारे घर में ये सनफ्लावर लगाए थे जो हम पहले वीडियो में दिखा चुके हैं। अब इसमें से ये सूख गए तो इसके बीज निकाल के हम डबल से यूज़ कर सकते हैं। ये ये सूखे हुए बीज को हम निकाल सकते हैं, इसके अंदर से ये बीज निकलते हैं। ये कोई भी फूल के बीज हम ऐसे निकाल सकते हैं। सनफ्लावर हुआ, जेरेनियम हुआ, कैलेंडोला, ये सारे बीज ऐसे निकल जाते हैं और ये समय अच्छा है लगाने के लिए।
रेनी सीजन में आप किसी भी फ्लावर, वेजिटेबल या फ्रूट के सीड लगाते हैं तो उनके जर्मिनेशन के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आप दो तरीके से सीड लगा सकते हैं। पहला तरीका है सीड को रात भर पानी में डालकर रखें, अगली सुबह इन्हें टिश्यू पेपर या कपड़े में लपेट कर रखें और पानी का स्प्रे करें। कुछ दिनों में सीड्स अंकुरित हो जाते हैं, फिर आप इन्हें मिट्टी में लगा सकते हैं। दूसरा तरीका है आप इन्हें सीधे मिट्टी में लगा दें, जैसा कि मैं आपको करके दिखाऊंगी। ये रहे सीड्स, अब मैं इन्हें मिट्टी में लगा रही हूँ। लाइट वाटरिंग करें। पॉट को सेमी शेड में रखें। जैसे ही सीड जर्मिनेट हो जाए आप इन्हें डायरेक्ट सन में रखें। सनफ्लावर के प्लांट पाँच से दस इंच के हो जाएं, फिर हम पॉटिंग सॉइल बनाएंगे और इन्हें बड़े पॉट में शिफ्ट करेंगे। पॉटिंग सॉइल बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीस परसेंट गार्डन सॉइल ली है, तीस परसेंट सैंड और बीस परसेंट गोबर खाद ली है। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पॉटिंग सॉइल तैयार है। पॉट में होल्स जरूर करें, मिट्टी बाहर ना निकले, होल्स को कवर करें। अब इसमें पॉटिंग सॉइल फिल करें। सनफ्लावर प्लांट की रूट्स को ध्यान में रखते हुए इसे प्लांट कर दें। अब हम फर्टिलाइजर के बारे में बात करते हैं। सनफ्लावर में हमें बार बार खाद देने की जरूरत नहीं होती है। मैं सनफ्लावर के लिए गोबर खाद का इस्तेमाल करती हूँ महीने में एक बार और मुझे काफी अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। सनफ्लावर में वाटरिंग करते समय सॉइल में नमी चेक करें ताकि ओवर वाटरिंग ना हो। तो ये सनफ्लावर की बेसिक जानकारी। अब हम सनफ्लावर में फ्लावरिंग के बारे में बात करते हैं। वैसे सनफ्लावर में हमें साल भर फ्लावरिंग देखने को मिलती है।
पर कई लोगों के मन में सवाल होता है कि हम बड़े साइज का सनफ्लावर कैसे ग्रो करें। सनफ्लावर का साइज तीन मुख्य कारणों पर निर्भर करता है, ये मैं अपने अनुभव से बता रही हूँ। पॉइंट नंबर वन, सनफ्लावर का साइज निर्भर करता है आप किस वेराइटी का सनफ्लावर सीड ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि सनफ्लावर की सत्तर से भी ज्यादा वेराइटी मौजूद है। एग्जाम्पल के तौर पर सनफ्लावर की कुछ वेराइटी टॉल एंड टाइनी होती है। मेरे पास जो सनफ्लावर की वेराइटी है उसमें कई सारी ब्रांचेस होती हैं और उन सब पे फ्लावर आते हैं, इसलिए ऐसी वेराइटी को सिलेक्ट करें जो बड़े साइज का सनफ्लावर देती हो। पॉइंट नंबर टू, आपने किस सीजन में इन्हें ग्रो किया है। रेनी सीजन और विंटर के स्टार्टिंग में आप इन्हें ग्रो करेंगे तो सनफ्लावर हेल्दी होते हैं और पूरी तरीके से खिल पाते हैं। पॉइंट नंबर थ्री, सनफ्लावर की क्राउडिंग करने से फ्लावर का साइज छोटा आता है, इसीलिए एक पोट में ज़्यादा से ज़्यादा दो सनफ्लावर प्लांट लगाएं। सबसे अच्छा होगा एक पोट में एक प्लांट लगाएं। इसी के साथ हमारा वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। सनफ्लावर की कंप्लीट केयर का वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।